भीमपूर्थाना च्छेत्र के वार्ड संख्या चादा में गुरुवार की संध्या में खेलने के दोरान चार वर्सिये बच्चे की डूबने से मौत हो गई बताया जा रहा है कि मिर्ते करनकुमार गाउं के ही कुछ बच्चों के साथ खेल रहा था उसी कड़म में गहरे गड़े में डूबने से बालक की मौत हो गई बताया गया कि इन दिनों सूरसर नदी के पानी बढ़ने के बाद गाउं के आसपास पानी फैल गया है खेत खलियान खाई सब में पानी लगा हुआ है घटना के बाद बच्चे की मौत की खबर मिलते ही पड़ी जनों में कहरा मच गया हालाकि घटना के बाद सूचना मिलने पर स्थानी पुलीस वा राजस्व करम चारे घटना स्थल पर पहुँच कर जाच में जुट गई है जानकारी क अनुसार भीमपूर वार्ट संख्या चौदा निवासी सुभास सिंग के चार वर्षी पुत्र परोस के कुछ बच्चों के साथ खेल रहा था उस समय उसके माता पिता किसी काम हे तू घर से बाहर गए हुए थे उसी करम में घर के आसपास गहरे पानी के चपेट में आ गया और डूब गया जिसके बाद साथ खेल रहे कुछ बच्चों ने होहला किया जिसके बाद आसपास के गरामीनों ने अस्थल पर पहुँच कर बच्चे की खोजबिन करने लगे उसी खोजबीन के दौरान कुछ लोगों ने बच्चे को पानी से बाहर निकाला लेकिन तब तक बच्चे की मौत हो चुकी थी लिहाजा बच्चे को देखते ही परिजन दाहार मार करोने लगे वही मिर्तक के माता पिता को रोते देख आसपास के लोग भी गमगीन है पानी कहां से आ रहा है पानी जो है नदी का बार उठ गया है बार ठेकने के बाद सुरसर का जो पानी यह दर निकला है उस निकासी में जो नब बच्चा नहीं बच्च पाई उसी में तिन-चार बच्चा गया एक बच्चा डूब गया है डूबने के बाद 10-15 मिनट के बाद हला हुआ तब तक बच्चा डेट बोडी हो गया मर गया बच्चा पूरा तुपान चल रहा है, पूरा पैनु फ़िला हुआ है, दस नमर, तीरो, नमर चोदर नमर में पानी फूल हो गया है। दान, फसल सब बिर्बाद है, उसी कुल में बचा का मा गया था बाद, बचा सब अभी धर से जा रहा था, उसी में डूब गया बचा किसी अधिकारी को सुझना किये हैं परोक किये हैं बढ़ाक किए ह 인साइब किया किये थे वियर नहीं पूले किये अधिकारा को वियर्ग मतें धस इससे हो फ़त चालीच, 技 पर contracted कि युचे धाहिए बहुत चती है